कोलकाता में लेडी डॉक्टर की हत्ते और रेप के मामले की जांच तेज हो गई है जहां जांच के लिए CPI की टीम दिली से कोलकाता पहुँच चुकी है जिसमें एक स्पेशल मेडिकल टीम के अलावा फॉरंसिक टीम भी शामिल है जो क्राइम सीन पर जाकर जांच शुरू करेगी इसी बीच मेडिकल कॉलेज के उस सेमिनार हॉल की तस्वीरे भी सामने आई हैं जहां लेडी डॉक्टर का शफ बरामत हुआ था इसी सेमिनार हॉल में लेडी डॉक्टर के साथ दरंदगी की गई थी आरोपी संजे राय दो बार इसी सेमिनार हॉल में आता हुआ दिखा था वहीं आज सुबह करीब दस बजे तक सीबी आई को केस डाइरी और दूसरे रिकॉर्ड राज्य सरकार ट्रांसफर करेगी राज्य पुलिस को ये कलकत्ता हाई कोट ने आदेश जारी किया है ये मेडिकल कॉलिज के सेमिनार हॉल की तस्वीरे आप देख रहे हैं ये वही जगा है जहां लेडी डॉक्टर के साथ दरिंदगी की गई थी उनका शब यहीं से बरामद हुआ था और जो खबरें सामने आ रही हैं उसके मताबिक इसी सेमिनार हॉल के नजदी की कुछ एरिया में कंस्ट्रक्शन भी किया है और ये कंस्ट्रक्शन के लिए जो तोड़फोर की गई है वो पुलिस की मौझूदगी में है जब इस तरह का जो क्राइम सीन होता है उसे सील कर दिया जाता है वहाँ पर पुलिस की मौझूदगी रहती है और पुलिस की मौझूदगी के बीच इसी सेमिनार हॉल के नजदीक कुछ एरिया में तोड़ फोड़ की गई है अस्पताल प्रशासन का ये कहना है कि यहां पर वाश रूम्स बनाने का काम किया जाएगा इसलिए तोड़ फोड़ की गई है अब इसको लेकर भी सवाल उठ रहे हैं आपको बता दें कि ये वही जगा है जहां मेडिकल कॉलिज में लेडी डॉक्टर के साथ जगन ने अपरात किया गया और उसके बाद उनकी निर्मम हत्या कर दी गई अब इस पूरे मामले की बात करें तो पुलिस से ये मामला कलकत्ता हाई कोट ने CBI को ट्रांसफर कर दिया है और आज 10 बजे तक कलकत्ता पुलिस को केस डाइरी CBI को सौपनी है